हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज का हमारा विषय उन बच्चों के लिए जो अपने शरीर को डेवलप करना चाहते हैं, हेल्थी होना चाहते हैं। बहुत से ऐसे होते हैं जो dublapan के शिकार होते हैं, दुबला patlapan होता है शरीर का, लेकिन उनको खाया पिया भी नहीं लगता। बहुत सी बार किसी हेल्थी इंसान को देखते हैं कि सामने जा रहा है भाई हेल्थी इंसान है, उससे थोड़ी सी ईर्ष्या भी होने लगती है। और बहुत सी बार तो ऐसा होता है, बहुत से उनसे पूछ भी लेते हैं कि सर जी आपका शरीर इतना डेवलप है, हेल्थी है, तो आपका भाई डाइट प्लान क्या है या फिर भाई क्या दिनचर्या है आपकी, और वो बताते हैं। लेकिन जो dublapan के शिकार हैं वो उसी डाइट प्लान को लेते हैं, उसी दिनचर्या को अपनाते हैं, लेकिन उनका शरीर डेवलप नहीं होता। लास्ट में हार मान जाते हैं और कहना पड़ता है कि भाई हम जैसे हैं ठीक है, क्योंकि ज़्यादा हेल्थी होना भी दिक्कत वाला विषय है, ज़्यादा हेल्थी होना भी खतरनाक है। लेकिन हमारा शरीर ऐसा तो हो जाए भाई दिखने में ठीक तो लगे हम, ऐसा लगता है कपड़ों में भी कि कोई हैंगर में कपड़े लटक रहे हों। चलिए एक मजाक वाली बात हो गई। तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि भाई उनको खाया पिया भी नहीं लगता, अपने शरीर को डेवलप करना चाहते हैं, तो वो क्या करें। बहुत सी बार सर्च करते हैं भाई प्रोटीन पाउडर ऐसा मिल जाए हमें, कोई हमें दवाई ऐसी मिल जाए, कोई चाहे हम अंग्रेज़ी दवाई खा लें हमारी हेल्थ बन जाए। और बहुत से बच्चे अंग्रेज़ी दवाइयों का सेवन भी कर लेते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो जाता है आने वाले भविष्य के लिए, उससे काफ़ी साइड इफेक्ट हो जाते हैं, कई बार लीवर भी ठप कर देता है वो। तो ऐसी चीज़ें ना लें आप, अवॉइड करें ऐसे ड्रग्स को, ऐसी दवाइयों को। चलिए मैं आपको Desi nuskha बताने जा रहा हूँ ऐसा जिसे आप लेकर अपने शरीर को हेल्थी बना सकते हैं, जैसा आप चाहते हैं कि हमारी हेल्थ बन जाए, हम हेल्थी हो जाएं, हेल्थी दिखें। सामने वाला भी कहे, पूछे हमसे कि भाई आप क्या ले रहे हो, जो हमें औरों से पूछना पड़ रहा है वो हमसे खुद पूछे। चलिए मैं बता देता हूँ, आसानी से किसी भी पंसारी से मिल जाएगा। पंसारी उसे कहा जाता है जहाँ पर जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, हर क्षेत्र में, हर गांव देहात में भी मिल जाती हैं जगह जगह। तो इसके लिए आप लगभग 100 ग्राम की मात्रा में अश्वगंधा ले लें। अश्वगंध नागौरी भी कहा जाता है, अश्वगंधा भी कहा जाता है, अश्वगंधा की जड़ भी बोल सकते हैं आप। तो अश्वगंधा ले लें आप 100 ग्राम की मात्रा में। दूसरा ले लें आप शतावर, शतावर भी आसानी से मिल जाता है। तीसरा आप लेंगे सफ़ेद मूसली, ये भी आसानी से मिल जाती है। चौथा आप लेंगे बादाम की गिरी, बादाम की गिरी का वजन 100 ग्राम होना चाहिए। और लेंगे आप सोयाबीन की दाल, सोयाबीन की दाल ही लेनी है, ये भी आसानी से मिल जाती है। और लास्ट में आपको लेनी है विधारी कंद, ये विधारी कंद भी आसानी से आपको मिल जाती है। लगभग इस टाइप की होती है, जैसे लकड़ी के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं सफ़ेद कलर के, और उनको आप तोड़ेंगे तो जैसे खड़िया होती है ना, टूट जाती है आसानी से, इस तरह से वो टूट जाती है। तो अब इनको करना क्या है आपको, इनको सभी को 100-100 ग्राम लेकर पीस कर पाउडर बना लिया, बिल्कुल बारीक पाउडर बन जाए। और ध्यान रहे कि पीसते समय औषधि गर्म ना हो, अगर पीसते समय गर्म हो गई तो समझ लीजिए आपका लेना ना लेना एक ही बात है।
तो इस तरह से पीसे। अगर मिक्सी में पीस रहे हैं, जो कूटने वाली चीज़ें हैं, जो कूटने वाली औषधि है, उनको पहले इमाम दस्ते में, ओखली में, किसी भी सहायता से उनको कूट लें अच्छी तरह से। कूट कर फिर मिक्सी में आप घर की मिक्सी में पीस सकते हैं। पीसना किस तरह से, आप मिक्सी को चलाएं, थोड़ा चलाएं, कुछ समय के लिए, कुछ क्षण के लिए चलाएं, आधे मिनट के लिए चलाएं, रोक दें। कितनी देर के लिए? डेढ़ से दो मिनट आप ना चलाएं उसको, फिर चलाएं दोबारा दो मिनट बाद आधे मिनट के लिए, फिर डेढ़ दो मिनट रोक दें। तो इस तरह से अगर धीरे धीरे कर कर आप मिक्सी चलाते हैं, दवाइयाँ पीसते हैं, तो औषधि गर्म नहीं होगी, और औषधि गर्म हो गई तो किसी काम की नहीं होगी आपके। तो इस तरह से पीसे कि औषधि गर्म ना हो और पिस भी जाए। तो जब ये बारीक पिस जाए तो आपकी औषधि तैयार है। अब एक एक चम्मच सुबह शाम दूध से सेवन करें। एक गिलास दूध ले लें, चाहे वो गाय का दूध हो भाई, भैंस का दूध हो, या जो आप इस्तेमाल करते हैं भाई थैली वाला, मदर डेयरी का, किसी भी तरह का दूध हो, आप उसको सेवन कर लें उससे। और एक चम्मच सुबह लें, फंकी लें, अपना दूध पी लें। अच्छा, स्वाद के अनुसार अगर आपको खाने में ऐसा टेस्ट लगे इसका, तो इसके अंदर या तो कच्ची खांड, कच्ची खांड आती है, आसानी से मिल जाती है भी पंसारी से, तो कच्ची खांड आप स्वाद अनुसार इसमें डाल सकते हैं। जैसे आपने 100-100 ग्राम पांच चीज़ें ले ली और लगभग दो सौ ग्राम की मात्रा में या डेढ़ सौ ग्राम की मात्रा में कच्ची खांड डाल लें। कच्ची खांड अगर नहीं मिलती तो अल्टरनेट क्या होगा इसका, धागे वाली मिश्री। मिश्री आती है, एक तो नॉर्मल मिश्री होती है, छोटे छोटे कण होते हैं मिश्री के, वो होती है, डले भी होते हैं मिश्री के, वो होती है, या फिर धागे वाली मिश्री लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिश्री अगर लेनी है तो धागे वाली मिश्री लें, जिसमें धागा डाला होता है, धागा पिरा होता है उसके अंदर, तो वो इस्तेमाल करें आप डेढ़ सौ ग्राम की मात्रा में सभी के साथ में, यानी कि ये आ, सभी सौ सौ ग्राम ले लो और डेढ़ सौ या दो सौ ग्राम मिश्री या फिर कच्ची खांड का सेवन करें। मिश्री धागे वाली याद रहे। अब इन सभी को पीस के पाउडर बन चुका है और एक एक चम्मच सुबह शाम, सुबह नाश्ते के दौरान भी ले सकते हैं आप, जैसे ही नाश्ता करते हैं उसके साथ भी ले सकते हैं, नाश्ते के बाद भी ले सकते हैं। ऐसी फंकी लें, अपना दूध पी लें और चबा चबा के इसको और दूध पीकर खा लें। क्योंकि वैसे अगर आप लेंगे भाई मुंह के अंदर ऐसे ही चला जाएगा तो ऐसे पॉसिबल नहीं, क्योंकि सफ़ेद मूसली है, ये अंदर एकदम घोल सा बना लेगी, लुआब सा बन जाएगा आपके। तो चबा चबा कर आप दूध पी पी कर इसको खा सकते हैं, या थोड़ा थोड़ा करके खा लें, एक साथ ना खा सकें थोड़ा थोड़ा करके खा सकते हैं। इसी तरह से रात को खाना खाने के बाद एक चम्मच तब खा लें दूध के साथ। तो सुबह शाम एक एक चम्मच दूध के साथ इसका सेवन शुरू कर दो। और अगर चाहते हैं कि भाई और भी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ हम ले सकते हैं तो क्या लें ताकि जल्दी डेवलप हो जाए, या बहुत से ऐसे भी कहेंगे भाई हम अश्वगंधा, सतावर, सफ़ेद मूसली यार ले चुके, इतने महीनों ले चुके, सालों ले चुके, ऐसे भी होंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा है विधारी कंद और सोयाबीन की दाल, बादाम की गिरी, ये और चीज़ सेवन करें इसके साथ में जो छह चीज़ें बताई हैं मैंने, अश्वगंधा, सतावर, सफ़ेद मूसली, सोयाबीन की दाल, बादाम की गिरी और विधारी कंद, अगर इनका सेवन साथ में करते हैं तो रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अच्छा, बहुत से ये चाहेंगे, जैसा भी मैंने कहा कि भाई और भी कुछ ले सकते हैं क्या, मैं बता देता हूँ और क्या लेना है आपको एक्स्ट्रा, कि थोड़ा सा और जल्दी डेवलप हो जाए, जो आप चाहते हैं प्योरली पूरी तरह से मिल जाए आपको। तो साथ में आप दो आसव सेवन कर सकते हैं। आसव यानी कि एक सिरप, सिरप बता देता हूं मैं, आसानी से मिल जाते हैं, किसी भी आ, मेडिकल शॉप पर भी मिल जाएंगे, ayurvedic शॉप पर भी आपको मिल जाएंगे। एक तो द्राक्षासव लें आप और एक लोहासव, ये दो आसव ले लें आप, पीने वाले लिक्विड होते हैं, लोहासव और द्राक्षासव। और बैद्यनाथ कंपनी के लिए ज़्यादा उचित रहेगा, कंपनियां बहुत बनाती हैं, डाबर भी बनाती है, पतंजलि भी बनाती है, और बाकी जो आपकी इच्छा हो, जो अवेलेबल हो वो ले लें, बाकी बैद्यनाथ का ले लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दोनों आसव ले लें। पीने कैसे हैं, वही सुबह जैसे आपने पाउडर ले लिया उसके आधे घंटे बाद ले सकते हैं या आधे घंटे पहले ले सकते हैं, आधे घंटे का गैप रखें मिनिमम। पीना कैसे है, किसी भी बॉयल में, किसी भी कटोरी में लोहा सब ले लें आप, जो ढक्कन उस पर लगा है उसी ढक्कन से ले लें या टी स्पून ले लें, टू टी स्पून लोहा सब की डालें या दो ढक्कन लोहा सब के डालें उस कटोरी के अंदर, और दो ढक्कन या टू टी स्पून द्राक्षा सब के डालें उसी कटोरी के अंदर, दोनों को मिक्स कर लें। अब फोर टी स्पून आपकी ये मेडिसिन हो गई, यानी कि चार ढक्कन दवाई हो गई, और चार ही ढक्कन या फोर टी स्पून आप पानी डाल लें, नॉर्मल पानी उसके अंदर मिक्स कर लें, अच्छी तरह से पी जाएं। उसी क्षण आपको पानी की आवश्यकता है, पीना है ऊपर से, तो आप पी सकते हैं नॉर्मल पानी। इसी तरह से रात को जैसे आपने पाउडर लिया है दूध के साथ, चाहे आधे घंटे पहले आधे घंटे बाद, वही दो ढक्कन लोहा सब के, दो ढक्कन द्राक्षा सब के, चार ढक्कन दवाई होगी, चार ही ढक्कन नॉर्मल पानी मिलाए और पी जाए, ऊपर से पानी पीना है और पी सकते हैं। बस आप साथ में ये कर लो, विश्वास माने आप, महीने भर ले लो, रिजल्ट आपको खुद पे खुद दिख जाएगा। हालांकि पंद्रह दिन बाद एहसास होने लगता है रिजल्ट का। देखिए आपको ही पता है जो आप चीज़ ले रहे हैं क्या ले रहे हैं। बंद डब्बे में हम खरीद के लाते हैं, हमें कुछ नहीं पता इसके अंदर क्या है, आड़ कबाड़ है क्या है, कुछ नहीं पता, कब की एक्सपायरी है, क्या है क्या नहीं, क्या मिलाया, क्या ड्रग्स मिलाई है, क्या कुछ मिलाया है, हमें कुछ नहीं पता दवाइयों के बारे में। लेकिन जो हम लेकर खुद कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें पता है ना हम क्या कर रहे हैं। हम अच्छी चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, प्योर चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने हाथों से बनाकर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो रिजल्ट जरूर मिलता है। अब बहुत से ऐसे हैं भाई बना नहीं सकते, भाई करें क्या करें, भाई कर लो यार। अब वही है ना कि कुछ पाने के लिए खोना पड़ता है, तो भाई थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। अगर आपको कुछ करना है, अपना शरीर बनाना है, हेल्थी रखना है अपने आप को, तो ये बीमारियों से भी दूर रखेगा, हर चीज़ से ठीक रहोगे आप, स्वस्थ शरीर रहेगा आपका, निरोगी काया रहेगी आपकी, स्टेमिना बढ़ेगा, इससे dublapan जो है शरीर का वो भी खत्म होता चला जाएगा, कमजोरी, वीकनेस। बहुत से ये कहते हैं कि भाई मेरे शरीर में दुखन सी रहती है, दर्द सा रहता है, ज़्यादा काम कर लेता हूँ तो थक जाता हूँ, रात को सोता हूँ आराम से, नींद बहुत अच्छी आती है, लेकिन सुबह उठा नहीं जाता, दर्द होता है पूरे शरीर में, अकड़ाहट सी रहती है, कमजोरी, वीकनेस सी महसूस होती है। तो भाई वो भी इस्तेमाल कर लो, सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को अगर मैं कहूँ तो 12-15 साल से ऊपर के बच्चे सभी इस्तेमाल करें, बच्चियां भी इस्तेमाल कर सकती हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। कोई भी ऐसी आ, मेरी बेटियां हैं, बच्चियां हैं, वो भी कर सकती हैं, मेरे बच्चे हैं, आ, बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन बारह पंद्रह साल से नीचे के बच्चे को ना दें आप, आ, बड़े बच्चे को दे सकते हैं, कोई आपत्ति नहीं है। बस शरीर आपका ग्रोथ होता चला जाएगा, यकीन मानिए आप ठीक हो जाएंगे। किसी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, हर वीडियो में कहता हूँ कहीं मत भागो, इधर उधर सर्चिंग में मत लगो। किसी एडवाइस भाई अगर ले रहे हो किसी अच्छे जानकार से सलाह लो, इधर उधर की यार एडवाइज़ों पर ध्यान ना दो। किसी ने फला आदमी मिल गया उसने कह दिया अरे ये खा ले ये हो जाएगा, वो खा ले यार, फला टैबलेट खा ले, ये खा ले, कैप्सूल खा ले, ये खा ले, अरे कुछ नहीं रखा इन चीज़ों में भाई। जो देसी नुस्खे हैं वही कामयाब है। पहले डॉक्टर नहीं होते थे, अब जगह जगह आपको डॉक्टर गली गली में, गली एक गली में ही छः छः डॉक्टर देखने को मिले। क्यों भाई? धंधा बन चुका है और कुछ भी नहीं है। मैं खुद कहूँगा, खुद डॉक्टर होते हुए ही आपसे कहूँगा भाई ये पेशा एक धंधा बन चुका है। बस जो भी कोई आया उनके पास लूटने पर लगे रहते हैं पब्लिक को, बस वो ये नहीं देखते सामने वाला कैसे खा रहा, कैसे कमा रहा, कैसे लाएगा, कर्जा करके ला रहा, कुछ नहीं, बस उनको जेबें भरने से मतलब है। बस अगर ये लालच छूट गया तो मेरे भाई कोई गरीब मरेगा नहीं, सब ठीक रहेंगे। बहरहाल इस वीडियो में यही था। जिस क्षेत्र में आप होंगे हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे, अपना ध्यान रखेंगे, अपने बच्चों का, अपने परिवार वालों का और अपने माता-पिता की सेवा करेंगे। कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।